चाई पियो और कुलहड़ खाओ सुन्दे में थोड़ा अजीव लग रहा है न लेकिन इसको सच कर दिखाया है मिर्जापुर के एक युवाने अपने स्टार्टप बिजनस में शास्त्री सीतू के पास अनोकी चाई के दुकान पर लगे बूड में लिखा हुआ है कि चाई पियो और कुलहड़ खाओ जिसे देख कर लोगों की काड़ी में ब्रेक लग जा रहे हैं पहली बार मातर 20 रुपे में केई फ्लेवर्स की चाई पी कर लोग अलहदा तज़र्बा हासिल कर रहे हैं अपने कुलहड चाई के दुकानदार के मालिक हैं आमिर शेक लोगों को स्पेशल चाई बिस्किट से बनी कुलहड में देते हैं लोग चाई पीने के बाद बिस्किट की बनी कप को खा जाते हैं और हैरानी की बाद तो ये है के स्पेशल चाई के खेमत महज 20 रुपे हैं जबकि सामाने चाई सिर्फ 10 रुपे में मिलती हैं आमिर ने बताए कि उनकी दुकान में 20 फ्लेवर्स की चाई मिलती हैं दूर दराज से लोग चाई पीने आते हैं लोगों को चाई इतनी भाती है कि लगबग 90 फिस्नी गिराक दोबारा चाई पीने जरूर आते हैं मेरा नामा आमिर सेख ये अपना दुकान है सास्त्री सेथू पक्कापुल पे हमारे यहां 20 फिलेवर्स की चाई मिलेंगे आपको और अपने पास मिर्जापुल पहले बार ऐसा हुआ है कि मैं जो बाहर से लेकर आए सिस्टम चाई पी हो कब खा जाओ और यह एडिया मुझे मेरे दोस्त हम लोग बैड़ के मुंबाई में बैटे थे तो उसने बुला कि चलवा से कुछ सुरू करा जाए तो मुला ठीक है भाई अब तुम मुंबाई में सुरू कर माई यूपी में अपना जागे करता हूं मिर्जापुल से कश्टमर तो अभी यह नया नया लुक देखके तो आए रहे और ज्यादा तर यह डिमांड चार रहा है कि चाय प्यों कब खालो वाला आज कल मिट्टी कद कप में तो हर कोई हर जगा पी जुगा ना लेकिन साथ यह मिर्जापुली बारा इसलिए जादा इबड़िया पर स फेकने से ज्यादा गंद की होती है परियावरण को नुकसान भी पहुंचता है इसको लेकर डिस्पोजल गलास की जगे खाने वाले कब में चाय दी जा रही है और अब तो इस एक्सपेरिमेंट की चर्चा आस पास के इलाकों में भी होने लगी है दुकान पर चाय पीने आ बाद लग रहा है कि जैसे पैसा वसूल होगी जैसे चाय में टोष्ट लोग प्रियोग करते हैं और बहुत अच्छी चाय है ऐसा कभी हम लोगों ने कपहली बार देख रहा हूं और बहुत नाम सुनाओ इनका इसलिए भाई लोग कभी शौभाग हुआ यहां आने का कितने फ्लेवर के चाय बता रहे हैं यह बता रहे हैं केसर की चाय है मतलब 8-10 फ्लेवर की चाय यह बता रहे हैं चाय हमारे पास है और चाय भी अच्छी है इनकी मिर्जा पूर से राजन गुपता की रपोर्ट